हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? अभी अभी SSC ने ज़बरदस्त का एक काम किया है, अपना जो एग्ज़ाम शेड्यूल है वो रिलीज़ किया है, वो मैं बताने वाला हूँ आपको। आइए देखते हैं कब कब कौन कौन सा एग्ज़ाम होने वाला है और कौन कौन सा रिजल्ट कब आने वाला है, राइट। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा chsl की। तो chsl 2018 का एग्ज़ाम जो है, जो हुआ था, उसका फाइनल रिजल्ट जो आने वाला है वो तीस नवंबर को, सॉरी तीस सितंबर को आने वाला है। कब आने वाला है? तीस नौ को आने वाला है, तीस सितंबर को आने वाला है, राइट। जो कि तीन साल पहले इसका फॉर्म भराया गया था, ओके। और कंबाइंड chsl 2019 tier 2 जो होने वाला है इसका, उसका टायर 2 का रिजल्ट जो आने वाला है वो क्या आने वाला है, वो भी तीस नवंबर को आने वाला है। It means जो भी बच्चे इसमें पार्टिसिपेट किए होंगे सेम दिन उनका रिजल्ट आने वाला है। और ये है हमारा sub inspector in Delhi police, मतलब ये cpo का जो रिजल्ट है दो हज़ार बीस का, दो हज़ार बीस का पीईटी पीएचटी, तो उसका भी रिजल्ट तीस नौ को ही आने वाला है। ये भी काफ़ी अच्छी खुशखबरी है, एक ही दिन आपको तीन तीन एग्जाम का रिजल्ट मिलने वाला है। और जो जो इंपॉर्टेंट है मैं बताने वाला आपको, ठीक है। और ये जो है हमारा chsl 2020, ये क्या है, chsl 2020 का जो भी बच्चों ने एग्जाम दिया होगा टीयर 1 का, उसका रिजल्ट जो आएगा वो तीस ग्यारह, मतलब तीस नवंबर को आएगा रिजल्ट। कब आएगा आपका रिजल्ट? आएगा तीस नवंबर को, ओके। एंड उसके बाद सबसे main important combined graduate level that is cgl, और इसके बाद मैं जीडी का भी बताऊंगा। तो cgl का जो टायर 1 हुआ है 2020 का, जस्ट अभी अभी खत्म हुआ है, उसका जो रिजल्ट आएगा वो इकतीस दिसंबर को आएगा। कब आएगा? इकतीस दिसंबर को। आप लोग मस्ती उस दिन करना जिसका भी इसका इसमें सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। और उसके बाद आपको एक दो महीने के अंदर ही टायर 2 ले लिया जाएगा। तो I hope आपके पास टायर 2 के लिए अब कम से कम जो है वो छः महीने, कितने महीने हैं? छः, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, मतलब पाँच से साढ़े पाँच महीने आपको मिले हैं। इतना अच्छा मौका किसी को नहीं मिलता है, इतना अच्छा खासा टाइम। अब हमें पता है कि दिसंबर में ये रिजल्ट आएगा और जनवरी से फरवरी में एग्जाम हो जाएगा टीयर 2 का। It means कि हमें तैयारी में लग जाना चाहिए। सो गाइज आप लोग लग जाओ तैयारी में, यही अच्छा मौका है आप लोग को क्रैक करने का। अब मैं बताने वाला हूँ कि कुछ कुछ एग्जाम डेट जो है वो कब कब होने वाला है उसके बारे में, ओके। तो ये कुछ जो डेट है वो मैं बता रहा हूँ, एक सेकेंड में। हम्म तो ये है कंबाइंड हायर सेकेंडरी chsl का एग्जाम जो है 2019 का स्किल टेस्ट जो है इसका वो 3 नवंबर को होगा। कब होगा? 3 नवंबर। तो जो भी बंदे 2019 का जो फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट जो कंप्लीट कर चुके हैं उसका स्किल टेस्ट जो होगा वो 3 नवंबर को होगा। और ये cpo 2020 का पेपर 2 मतलब टायर 2 जो होगा वो 8 नवंबर को होगा। कब होगा?
आठ नवंबर को। ओके, तो आगे मैं बढ़ता हूँ, एक मिनट, एक सेकेंड एक सेकेंड। हम्म और सबसे इम्पॉर्टेंट जो है हमारा जीडी का जो एग्ज़ाम होने वाला है, SSC GD 2021 टायर वन जो होने वाला है, वो एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा आपका 16 नवंबर से लेके 16 नवंबर से लेके 15 दिसंबर तक आपका एग्जाम चलेगा। अभी कौन सा मंथ चल रहा है? सितंबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, अक्टूबर के बाद नवंबर, मतलब आपके पास मात्र दो मंथ है गाइज, और इस दो मंथ में ही आपको अपनी पूरी तैयारी अच्छे से करनी है। सो लग जाइए आप लोग जितना अच्छे से हो सके, जितना तगड़े से हो सके। एंड uh, ये मौका आपके यहाँ से जाना नहीं चाहिए। आपको डेट भी पता चल चुका है कि किस डेट में एग्जाम होने वाला है, ये टेंटेटिव डेट है, uh, नहीं ही बढ़ेगा डेट जो है उसी पे होगा मेरे ख्याल से। सो आप लोग लग जाओ। और इसी के साथ धन्यवाद, आप लोगों ने इस वीडियो को देखा, लाइक किया, शेयर भी कर दो और सब्सक्राइब कर लो इस चैनल को आगे इसी तरह के तरह के न्यूज़ पाने के लिए। Thank you, thank you very much guys, thank you very much.